Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. जिस तरह बहुत दिनों से डिमांड आई थी कि सर जो स्कीम्स हैं, ठीक है, गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं उस पर एक लेक्चर बनाया जाए, क्योंकि बहुत सारी स्कीम्स जो है वो न्यूज़ में हैं, बहुत सारी नई स्कीम्स लॉन्च भी की गई हैं, न्यू स्कीम्स, तो जो लॉन्च की गई है उनके बारे में भी और जो पुरानी स्कीम्स भी हैं, बट एग्जाम में अभी पिछले 2023 में अगर मैं बात करूं जनवरी 2023 से लेके नवंबर 2023 के बीच में जो न्यूज़ में रही हैं जो स्कीम्स, उन सबको मैं डिस्कस करूं। ओके, तो ये डिमांड मैंने आपकी पूरी कर दी, क्योंकि आज जितनी भी स्कीम्स 2023 में लॉन्च हुई हैं प्लस न्यूज़ में नहीं है, मैं वो दोनों डिस्कस करूंगा, क्योंकि अगर आपने स्कीम्स नहीं पढ़ी है गवर्नमेंट की तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। ये लेक्चर करके चले जाना, कोई स्कीम्स पढ़ने की उसके बाद जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये सारी स्कीम जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स है, याद रखिएगा। स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स के लिए मैं अगला लेक्चर बना दूंगा। ओके, तो चलिए देखते हैं कौन-कौन सी स्कीम्स है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपको याद रखनी है और क्या-क्या चीजें याद रखनी है। ओके, सबसे पहले देखिए पीएम प्रणाम स्कीम, ठीक है, सीधा आएगा पीएम प्रणाम स्कीम। फुल फॉर्म पहले बता देता हूं और मिनिस्ट्री बता देता हूं। फुल फॉर्म देखिए, PM programme for restoration, awareness, nourishment and amelioration of mother earth, ये फुल फॉर्म है। तो आप कहेंगे बड़ा डिफिकल्ट सा फुल फॉर्म है, बहुत बड़ा सा फुल फॉर्म है, बट आपको याद रखना है, ठीक है। बेसिक सेंस में अगर बताऊं, ये पीएम प्रणाम स्कीम रिलेटेड किससे है? इस स्कीम में बोला गया है कि आप जो फर्टिलाइजर्स, केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं उसका यूज कम किया जाए, उसकी जगह गवर्नमेंट इंसेंटिवाइज करेगी, याद रखिए इंसेंटिवाइज करेगी क्या, स्टेट्स को कि वो अल्टरनेट फर्टिलाइजर्स का यूज करें, ठीक है। तो यार ये इंसेंटिव मिलेगा आपको कि आप अदर फर्टिलाइजर्स को यूज करें, मतलब अदर अल्टरनेट फर्टिलाइजर्स जो केमिकल है उनको यूज ना किया जाए, ठीक है, और जो केमिकल फ्री होते हैं ऐसे फर्टिलाइजर्स का यूज बढ़ाया जाए। ओके, ये है पीएम प्रणाम स्कीम का मेजर ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। ये किस मिनिस्ट्री के अंदर है? मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल और फर्टिलाइजर्स। 2023 में इसको लॉन्च किया गया। आप देख सकते हैं इसको बजट में भी 2023-2024 का जो बजट था उसमें भी अनाउंस किया गया था। ओके, सो पीएम प्रणाम स्कीम याद रखिएगा, केमिकल फर्टिलाइजर्स का रिड्यूस हो और इंसेंटिव गवर्नमेंट देगी स्टेट्स को कि वो अल्टरनेट फर्टिलाइजर्स यूज करें instead of these harmful chemical fertilizers. Okay, तो ये है पीएम प्रणाम स्कीम। तो आई होप आपको समझ में आ गई होगी पहली स्कीम। ओके, सेकेंड में बात करूं तो अभी 15 नवंबर को ही ये लॉन्च किया गया है, that is PM PVTG development mission. ठीक है, आप कहेंगे ये क्या है? पीवीटीजी इसको फुल फॉर्म नहीं पता है। पीवीटीजी का फुल फॉर्म है पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, और पीएम से प्राइम मिनिस्टर आपको पता होगा। सो पीवीटीजी जो है, याद रखिएगा, जो ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं उसमें से मोस्ट वल्नरेबल, मतलब अगर ये ट्राइबल ग्रुप्स हैं तो जो सबसे नीचे होते हैं, मोस्ट वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है, उन्हें कहते हैं हम पीवीटीजीज, ठीक है। इंडिया में ऐसे याद रखिएगा 75 पीवीटीजीज ग्रुप हैं, ट्राइबल ग्रुप्स हैं जिनको पीवीटीजी का दर्जा मिला हुआ है, और सबसे ज़्यादा पीवीटीजीज जो है वो उड़ीसा के स्टेट में है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि उन्हीं के लिए प्राइम मिनिस्टर ने ये मिशन जो है वो लॉन्च किया है, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं, ये मिशन प्राइम मिनिस्टर ने कहाँ से लॉन्च किया है? इसको झारखंड से लॉन्च किया गया फिफ्टींथ नवंबर 2023 को। आपको पता होगा फिफ्टींथ नवंबर को हम ट्राइबल डे बनाते हैं, ट्राइबल प्राइड डे बनाते हैं। क्यों? क्योंकि उस दिन बर्थ एनिवर्सरी है लॉर्ड बिरसा मुंडा जी की। ओके, तो जो लॉर्ड बिरसा मुंडा जी हैं उनकी बर्थ एनिवर्सरी, इसलिए हम ट्राइबल प्राइड डे बनाते हैं फिफ्टीन नवंबर को, इसीलिए इसको झारखंड से लॉन्च किया प्राइम मिनिस्टर ने। ओके, और याद रखिएगा इसके अंदर 24,000 करोड़ रुपीस दिए जा रहे हैं। किस लिए दिए जा रहे हैं? ऑफकोर्स एम किया जा रहा है कि जो पीवीटीजीज है, जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं, उनकी डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। तो उनके 24,000 करोड़ रुपीस जो गवर्नमेंट ने दिए वो हर सेक्टर में उनकी डेवलपमेंट होगी, चाहे जब वो जहां रह रहे हो वहां रोड कंस्ट्रक्शन हो, क्लीनलीनेस हो, याद रखिएगा हर सेक्टर में उनकी स्किल डेवलपमेंट हो, सारी चीज़ों के लिए गवर्नमेंट ने टोटल मनी अलोकेट किया करीबन 24,000 करोड़। तो ये अभी न्यूज़ में आ गया है पीएम पीवीटीजी डेवलपमेंट मिशन। तो पूछ भी सकते हैं आपसे पीवीटीजी जो हैं वो सबसे ज़्यादा किस स्टेट में है, तो आंसर है उड़ीसा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, थर्ड स्कीम में आते हैं। थर्ड कौन सा है? महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम, बड़ी इंपॉर्टेंट है, न्यूज में है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इसको लॉन्च किया 2023 में। ये स्कीम मैं बता दूं, पहली बात मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर और किस लिए है, वुमेन इन्वेस्टर्स, याद रखिए to encourage women investors, women invest करें उसके लिए, ये उसको एंकरेज करने के लिए स्कीम है। कहने के बाद आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप इस सर्टिफिकेट को बाय कर सकती हैं, महिलाएं बाय कर सकती हैं, ठीक है। अब कितना बाय कर सकते हो बता दूं, थाउजेंड रुपीज से लेके इन्वेस्टमेंट इसमें आप इसको बाय करोगे तो आपको पैसा देना पड़ेगा, तो थाउजेंड रुपीज से लेके आप दो लाख रुपए तक का, याद रखिएगा आप इसमें इसको बाय कर सकते हैं। कौन कर सकती है? सिर्फ वुमेन्स कर सकती हैं, किसी भी एज की। अब आप कहेंगे सर अठारह साल से कम एज की है, पैसे नहीं होंगे उसके, तो उसके माँ बाप उसके नाम पर बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो लेकिन मैक्सिमम टू लाख रुपीज़ तक आप बाय करेंगे, याद रखिएगा महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट, ठीक है। और आपको इंडिविजुअल गर्ल या वुमेन किसी के नाम पर भी हो सकता है। इसमें आपको अच्छा खासा इंटरेस्ट भी मिल रहा है और दो साल का, टू ईयर्स का मेच्योरिटी पीरियड रहेगा। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में टू एंकरेज वुमेन इन्वेस्टर्स ये स्कीम लॉन्च की गई है बाय मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है आपसे, ठीक है। फोर्थ नेक्स्ट स्कीम की अगर मैं बात करूं तो सेतु बंधन स्कीम, सेतु बंधन ज्वाइन करने की बात हो रही है ऐसा आपको लग रहा होगा सुन के, बिल्कुल आप यहाँ पर हमारे मिनिस्टर देख रहे होंगे नितिन गडकरी, बहुत फेमस मिनिस्टर्स है, one of the favourite ministers है मेरे भी, ठीक है। कैबिनेट मिनिस्ट्री में अगर हम बात करें तो, तो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे के मिनिस्टर हैं ये। ये प्रोजेक्ट जो, ये स्कीम जो है सेतु बंधन स्कीम, ये मैं आपको बता देता हूँ, ये इसी मिनिस्ट्री के अंदर स्कीम है। इस स्कीम के अंदर याद रखिएगा जो रेलवे लाइन है, ठीक है, रेलवे लाइन में आप देखते हो क्रॉसिंग होती है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या किया जाएगा, जहां रेलवे लाइन क्रॉसिंग होगी उसके ऊपर रोड ओवर ब्रिजेस बना दिए जाएंगे, मतलब रेलवे की वजह से आपका ट्रैफिक अब रुके रहते हैं, खड़े रहते हैं, उसके ऊपर हम क्या बनाएं, रोड ओवर ब्रिजेस बना दें, या तो आप अंडरग्राउंड, याद रखिए अंडर ब्रिजेस बना दें। तो ये उसका मेन जो है एजेंडा है। तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप देखते होंगे गांव वगैरह अभी भी जाएं तो रेलवे का गेट बंद होता है, हम लोग वहीं पे खड़े रहते हैं, ठीक है। तो उसके लिए अंडर ब्रिजेस या ओवर ब्रिजेस होने चाहिए। और इसके लिए पैसा कहाँ से आएगा सेतु बंधन स्कीम के लिए? तो इसके लिए जो मनी है वो याद रखिएगा central road and infrastructure fund जो है, इसमें पैसे आते हैं, कैसे आते हैं बता दूं, जो आप पेट्रोल और डीजल बाय करते हो उसमें आपको एक सेस पे करना पड़ता है, ठीक है, एक एडिशनल टैक्स होता है वो, और वो जो आप जब भी बाय करते हो, ठीक है, पेट्रोल डीजल, तो वो सेस ऑटोमेटिकली गवर्नमेंट बाय लेती है और वो इस फंड के अंदर आ जाता है, ठीक है। इस फंड को मैं बता दूं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है उसका कंट्रोल भी है, तो वो फंड का पैसा इसमें आ जाता है और फिर इसी फंड से याद रखिएगा ये सेतु बंधन स्कीम जो है वो इंप्लीमेंट की जा रही है, मतलब ये उसको फंड्स प्रोवाइड कर रहा है इस स्कीम के लिए। 2023 में ये भी सेतु बंधन स्कीम लॉन्च की गई है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। This is one of the famous scheme, Lakhpati Didi initiative, ठीक है, बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है। किस मिनिस्ट्री के अंदर है? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की स्कीम है, ठीक है। ये है क्या बता दूं, नाम से पता चला है, दीदी को लखपति बनाया जा रहा है, कुछ ऐसे ही है। पहली बात, इसके अंदर वुमेन्स को एंकरेज किया जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि जैसे मध्य प्रदेश में चला लाडली बहना, सीधे वुमेन्स के अकाउंट में पैसे ही डाल दो आप, ठीक है, कुछ नहीं करना है, बस आपके अकाउंट में पैसे डाल देंगे, ठीक है। ये एक तरह की स्कीम है जो राज्यों में चल रही है आजकल, बहुत सारे स्टेट्स वुमेन्स को डायरेक्टली पैसा दे रहे हैं। बट आप ये स्कीम देखिए, this is one of the great scheme. आप वुमेन्स को स्किल दीजिए, उनको सिखाइए, उनसे काम लीजिए, फिर पैसा दीजिए। लेकिन नहीं, हमारे राज्यों में आप देख रहे हैं कि सीधे डायरेक्ट अकाउंट में पैसे डाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, लखपति दीदी इनिशिएटिव में क्या है, यहाँ वुमेन्स को एंकरेज किया जाएगा कि वो अपना माइक्रो एंटरप्राइजेस, याद रखिएगा, विलेज में, गांव में छोटा मोटा बिजनेस स्टार्ट करें, ठीक है। कैसे स्टार्ट करेंगी भाई, उनको कुछ आना चाहिए तब तो स्टार्ट करेंगी, सही कह रहे हो आप। तो इस स्कीम के अंदर क्या करेगी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट 2 करोड़ वुमेन को ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगी। कहेंगे किस चीज़ की ट्रेनिंग, वीविंग की, टेलरिंग की, एलईडी बल्ब मेकिंग की, ड्रोन ऑपरेशन और रिपेयर की भी, ये सब ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगी। जब ये सब उनको ट्रेनिंग आने लगेगी तो लॉजिकल, अगर आपको ये सब ट्रेनिंग आने लगेगी तो आपको काम मिल सकता है, आप छोटा मोटा अपना एंटरप्राइजेस स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। और इस प्रोग्राम के अंदर ट्रेनिंग मिलेगा वुमेन्स को थ्रू सेल्फ हेल्प ग्रुप। याद रखिए सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए जाते हैं जहाँ वुमेन्स रहती हैं बहुत सारी, उसी के थ्रू याद रखिए वहीं पर ये ट्रेनिंग्स प्रोवाइड की जाएंगी वुमेन्स को, है ना। इससे इस तरह मतलब सरकार का एम ये है कि एटलीस्ट 1 लाख रुपीस पर एनम पर हाउस होल्ड सरकार इससे ट्रेनिंग प्रोवाइड करें कि वुमेन्स जो है वो इतना अर्न कर ले, ओके। तो दिस इज लखपति दीदी इनिशिएटिव, जहां पर वुमेन्स को काम सिखाया जा रहा है, ओके। 2023 में ये भी इनिशिएटिव लॉन्च किया गया मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर, one of the great scheme जो मैं मानता हूं, जिससे आप काम कराइए, फिर आप उनको इस तरह केपेबल बनाइए कि वो मार्केट में ऑफकोर्स कुछ इनकम अर्न कर सके, ओके। चलिए नेक्स्ट आती है पीआरआईपी स्कीम। ये भी बहुत न्यूज़ में रही, 2023 में लॉन्च की गई थी by ministry of chemical and fertilisers. Full form बताता हूँ पीआरआईपी का, scheme for promotion of research and innovation in pharma medtech sector, ठीक है। ये पूरा फुल फॉर्म है पीआरआईपी का स्कीम का, ओके। मैंने बताया आपको किस मिनिस्ट्री के अंदर है। इसके अंदर करना कुछ नहीं, जो फार्मास्यूटिकल सेक्टर है ना आपका, ठीक है, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना है। मतलब जो रिसर्च इंफ्रास्ट्रक्चर है, जहां पर रिसर्च होती है फार्मास्यूटिकल्स में, दवाइयां वगैरह बनती है, तो इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इनोवेशंस बढ़े, रिसर्च बढ़े, डेवलपमेंट हो, किस चीज़ का, मेडिकल एंड फार्मास्यूटिकल सेक्टर की डेवलपमेंट हो। ओके, तो यहाँ पर रिसर्च और इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करने के लिए सरकार ने पीआरआईपी स्कीम लॉन्च की गई है। सीधा पूछेगा पीआरआईपी स्कीम किससे रिलेटेड है या किस मिनिस्ट्री के अंदर है, 2023 में लॉन्च की गई है, तो आपको याद रखना है किस चीज से रिलेटेड है। मेडिकल और फार्मास्यूटिकल सेक्टर के इंफ्रास्ट्रक्चर, रिसर्च, इन सबको डेवलप करने के लिए सरकार इसमें पैसे एड ऑन कर रही है। ओके, मतलब मनी प्रोवाइड कर रही है। चलिए नेक्स्ट है मालवीया मिशन। आपने मदन मोहन मालवीय का नाम सुना होगा, ओके सुना होगा बिल्कुल। सीधा पूछा मालवीया मिशन 2023 में लॉन्च किया गया है, किससे रिलेटेड है? टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम है, जो टीचर्स होते हैं ना उनको ट्रेनिंग का प्रोग्राम है ये मालवीया मिशन, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर ये मिशन है। इस इनिशिएटिव के अंदर ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी किनको? टीचर्स को, ठीक है, जिससे उनकी क्वालिटी एनहांस हो सके एजुकेशन की, of course at higher education institutions, ठीक है। तो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं उन टीचर्स को प्रोवाइड किया जाएगा, ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी, इसमें वो बेटर एजुकेशन प्रोवाइड कर सके हमारे स्टूडेंट्स को। ओके, तो याद रखिएगा मालवीया मिशन, जस्ट रिमेंबर किससे रिलेटेड है। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट स्कीम कौन सी है? दैट इज ग्रेट स्कीम। क्या बात है, ग्रेट है ये स्कीम, बिल्कुल। ये स्कीम के बारे में बताता हूं मैं आपको। 2023 में स्कीम को लॉन्च किया गया है ना, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने लॉन्च किया है, ठीक है, कपड़ों की मिनिस्ट्री जो है उसने लॉन्च किया है, तो कपड़ों से रिलेटेड ही होगा, बिल्कुल होगा। पहले हम फुल फॉर्म देख लेते हैं, ग्रेट स्कीम का फुल फॉर्म क्या है। Grey grant for research and entrepreneurship across aspiring innovators in technical textiles. क्या बात है, मतलब टेक्सटाइल में अगर मैं कुछ काम करना चाह रहा हूं तो सरकार रिसर्च एंटरप्रेन्योरशिप के लिए ग्रांट प्रोवाइड कर रही है, बिल्कुल उसी का इसका शॉर्ट फॉर्म है ग्रेट स्कीम, ठीक है। मतलब इस स्कीम के अंदर सरकार का एजेंडा है टू प्रमोट इनोवेशन भी प्रमोट हो, एंटरप्रेन्योरशिप जो है याद रखिएगा बिजनेस की जो वो भी डेवलप हो within the technical textile sector. Textile sector में आप ये सब चीज़ें सीखो। आप देखते हैं आजकल आपने अगर वो देखा होगा दैट इज शार्क टैंक, तो उसमें देखते हैं लोग, बहुत सारे लोग कपड़े बना रहे हैं, टेक्सटाइल पे वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो उनके लिए सरकार की ये स्कीम है एक तरीके से, ठीक है। सरकार यहाँ पे बताऊँ 50 लाख रुपीस तक का ग्रांट इन एड प्रोवाइड कर रही है आपको, ठीक है, for a period of 18 months will be provided. तो आपको grant in aid government provide करेगी, आप अपने बिजनेस को सेटअप कर सके और इंडिया में टेक्सटाइल सेक्टर डेवलप होगा, ऑफकोर्स इससे एक्सपोर्ट भी होगा, इंडिया का, इंडिया कपड़े बाहर भेज, बेच सकेगा, ऑफकोर्स हमारे लिए इनकम भी जनरेट होगी। तो one of the great initiative, नाम भी क्या है, great scheme under ministry of textile. Okay, next है ODOP scheme, one district one product scheme. ये तो आपने पहले भी सुनी होगी, बिल्कुल उत्तर प्रदेश ने स्कीम को लॉन्च की थी, बट अब इसको पूरे इंडिया भर में लागू कर दिया गया है। ये है क्या ODOP scheme, one district one product scheme? पहले बता दूं, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के अंदर ये स्कीम लॉन्च की गई है। Department of promotion industry and internal trade जो है वो प्रमोट कर रहा है, जो of course ministry of commerce है, टेक्सटाइल मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के अंदर आता है, ठीक है।
ये क्या है? One district one product scheme, मतलब हर डिस्ट्रिक्ट से एक प्रोडक्ट को उठाया जाएगा, ठीक है, उसका प्रचार प्रसार होगा। कहने का मतलब मैं बात करूं इस इनिशिएटिव के अंदर to turn every district in India, याद रखिएगा initiative aims to turn every district in India into export hub. मतलब उस डिस्ट्रिक्ट का जो भी एक बेस्ट प्रोडक्ट होगा, चाहे वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हो, चाहे वो आपका हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट हो, हैंडलूम प्रोडक्ट हो, जो भी उस डिस्ट्रिक्ट का बेस्ट प्रोडक्ट होगा, ठीक है, उस प्रोडक्ट को याद रखिएगा हर डिस्ट्रिक्ट से एक प्रोडक्ट उठाया जाएगा, ठीक है, और उस उस डिस्ट्रिक्ट को एक्सपोर्ट हब बनाया जाएगा उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए, ठीक है, उस उसके लिए प्रमोशन होगा, ठीक है, कि डिस्ट्रिक्ट का ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, और उस प्रोडक्ट का ऑफकोर्स जब एक्सपोर्ट होगा तो आपको इनकम अर्न होगी। मतलब हर डिस्ट्रिक्ट से एक प्रोडक्ट को हमको आगे बढ़ाना और वही प्रोडक्ट उठाना जो भी उस डिस्ट्रिक्ट का स्पेशलाइजेशन में हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल पर्टिकुलर आप जिस डिस्ट्रिक्ट में रहते होंगे वहां से कोई एक प्रोडक्ट होगा, चाहे वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हो, चाहे वो हैंडलूम प्रोडक्ट हो, चाहे वो कोई याद रखिएगा हैंडीक्राफ्ट, हैंडलूम, एग्रीकल्चर, कोई भी प्रोडक्ट हो सकता है, उसको सरकार प्रमोट करेगी उस सिंगल प्रोडक्ट को, ठीक है, हर डिस्ट्रिक्ट से। That is one district one product, याद रखिएगा 2023 में इसको भी ऑल ओवर इंडिया जो है अब लॉन्च कर दिया गया है, क्योंकि ये यूपी में बहुत सक्सेसफुल रही है। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं रीच आउट स्कीम। ये क्या है? रीच आउट स्कीम 2023 में लॉन्च हुई। फुल फॉर्म देखते हैं क्या है पहले, किस मिनिस्ट्री के अंदर है? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर है, ठीक है, क्योंकि जनरली आपसे भी ये पूछा था कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर है, तो रीच आउट स्कीम जो है वो अर्थ साइंस के अंदर, मिनिस्ट्री के अंदर है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ मिनिस्टर ऑफ अर्थ साइंस कौन है अभी at present, who is the minister of earth science, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करोगे, ठीक है। ये स्कीम, ये एक अम्ब्रेला प्रोग्राम है। फुल फॉर्म देखते हैं रीच आउट का क्या है, research education and training outreach, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है, टू स्ट्रेंथन कैपेसिटी। तो याद रखिएगा रीच आउट का फुल फॉर्म क्या है, research education and training outreach, ये इसका फुल फॉर्म है, टू स्ट्रेंथन कैपेसिटी। अभी किस चीज़ की कैपेसिटी की डेवलपमेंट की बात कर रहा है, मैं बताऊं जो अर्थ साइंस के प्रोजेक्ट हैं उसमें रिसर्च और डेवलपमेंट जो होती है उसके, याद रखिए आर एंड डी मतलब research and development in earth science, earth system science, उसके लिए ये scheme reach out scheme launch की गई है। तो अर्थ साइंस से रिलेटेड जो भी रिसर्च और डेवलपमेंट होता है उसके लिए ये स्कीम बनाई गई है 2023 में। सीधा पूछा गया स्कीम किससे रिलेटेड है, कोई नाम से समझ भी नहीं आ रहा, रीच आउट स्कीम, तो याद रखिए अर्थ साइंस के रिसर्च और डेवलपमेंट से रिलेटेड ये स्कीम है, ठीक है, साइंटिफिक फील्ड की ही ये स्कीम है। चलिए नेक्स्ट है one station one product scheme. अब ये तो पुरानी स्कीम है, बिल्कुल पुरानी है 2022 की, बट न्यूज में है ना 2023 में, इसलिए मैं कवर कर रहा हूं, ठीक है। One station one product scheme, ठीक है, ये स्कीम इंडियन रेलवेज ने लॉन्च की थी, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवे जो है उसने लॉन्च की थी। चलो कमेंट बॉक्स में बताओ अभी रेलवे मिनिस्टर कौन है। रेलवे मिनिस्ट्री लॉन्च किया, रेलवे मिनिस्टर बहुत फेमस है, याद रखिए उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, ठीक है। उन्होंने लॉन्च किया है, इसका एम जो है to promote vocal for local, मतलब हर स्टेशन, जैसे आप हर स्टेशन में आप जाते हो, ठीक है, तो अब आप जाओगे तो आपको कुछ ऐसी शॉप देखने को मिलेगी हर स्टेशन में जहां लिखा रहेगा वन नेशन वन प्रोडक्ट, ठीक है, one station sorry one station one product लिखा रहेगा। कहने का मतलब ये होगा यहां पर हर रेलवे स्टेशन में एक उसको एक प्रमोशनल हब बनाया जाएगा। किस चीज का? यहां पर जो भी लोकल आइटम रहेगा, जो भी उस जगह जहाँ रेलवे स्टेशन होगा वहाँ का जो लोकल आइटम होगा, जो बेस्ट लोकल आइटम होगा वो यहाँ पर रखा जाएगा। और जब रेलवे स्टेशन में ट्रेन खड़ी होती है, लोग आते हैं बाय करेंगे, तो आप यहाँ से प्रोडक्ट्स बाय कर सकते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर हर रेलवे स्टेशन में एक प्रमोशनल हब बनाया जाएगा जहाँ पर लोकल प्रोडक्ट्स को जो मैन्युफैक्चर्ड होते हैं वहाँ पर वहाँ रखे जाएंगे और लोग वहाँ पर जाके जो भी रेलवे स्टेशन में आएंगे वो बाय कर सकते हैं। तो ये Scheme 2022 में लॉन्च की गई थी। हर स्टेशन में एक प्रोडक्ट को प्रमोट किया जाएगा। इस तरह से स्टॉल्स आप देख रहे होंगे, है ना, ये डेवलप किए जा रहे हैं, ठीक है। तो it's again a great initiative. Okay, next है ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते, ठीक है। ये क्या है ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते? बहुत न्यूज़ में भी रहा। ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते इंडियन रेलवे ने लॉन्च किया था। आप देखते हैं बहुत सारे बच्चे गुम हो जाते हैं रेलवे स्टेशन में, ओके। तो याद रखिएगा यहाँ पर children in need of care and protection, जो भी मान लीजिए किसी का ट्रैफिकिंग हो रही है किसी बच्चे को, वहाँ पर उन्होंने पुलिस ने पकड़ा, तो कौन सी पुलिस यहाँ पर वर्क करती है रेलवे में? वो वर्क करती है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, आरपीएफ, ओके। तो अगर उन्हें ट्रैफिकिंग से बच्चे मिले या बच्चे गुमे हुए मिले, ठीक है, तो उन बच्चों को रेस्क्यू किया जाएगा और जो कंसर्न अथॉरिटीज़ है उनको दे दिया जाएगा। फिर बाद में जाकर याद रखिएगा जो उनकी फैमिलीज़ हैं उनको बच्चे दे दिए जाएंगे। तो ये अभी आरपीएफ बड़ा अच्छा काम कर रही है, बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। ऐसे गुमे हुए बच्चे या तो ट्रैफिकिंग में जो बच्चे आते मिल जाते हैं उनको ट्रैक कर पाते हैं, उनको रेस्क्यू करते हैं। तो याद रखिए ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते, ये भी बहुत न्यूज़ में चल रहा है। पूछ सकते हैं किस मिनिस्ट्री का इनिशिएटिव है, तो मिनिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवे की। ओके, नेक्स्ट श्रेयस। अब आप कहेंगे श्रेयस ये कौन सी स्कीम है? ये स्कीम तो पुरानी है, 2019 की स्कीम है, बट क्यों कवर कर रहा हूँ? क्योंकि न्यूज़ में है ना, इसलिए कवर कर रहा हूँ। मेरा एजेंडा है ऐसी सारी स्कीम लेके आ गया हूँ यार, जितनी भी न्यूज़ में है, 2023 में आई है, लॉन्च हुई है या पुरानी भी है बट अभी न्यूज़ में है, क्योंकि एक लेक्चर में क्वेश्चन यहीं से कवर कर देंगे अपन, ठीक है। सारे scheme for higher education youth in apprenticeship and skills, ये फुल फॉर्म है, ठीक है। अब ये स्कीम किस मिनिस्ट्री के अंदर है? Ministry of social justice and empowerment, 2019 की स्कीम है। बट इस स्कीम के अंदर मैं बता दूं होना क्या है। इस स्कीम के अंदर याद रखिएगा हाई क्वालिटी कोचिंग प्रोवाइड की जाएगी। किसको? इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज जो गरीब होते हैं, चाहे वो शेड्यूल कास्ट हो और चाहे वो ओबीसी कैंडिडेट हो, ठीक है, जो भी गरीब होंगे यहाँ पर उनकी हेल्प की जाएगी, enabling them to participate in competitive exams को पार्टिसिपेट कर सके, तो गवर्नमेंट यहाँ पे हेल्प करेगी उनको, कोचिंग वगैरह प्रोवाइड करेगी, and gain admission to prestigious technical and professional higher education institution, जिससे वो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में उनके लिए एडमिशन लेना आसान हो सके। क्योंकि याद रखिएगा वो बड़ी बड़ी कोचिंग में उनका पैसे नहीं होते हैं, ठीक है, उनको बहुत कुछ करना होता है, चाहे गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन करना हो, चाहे आई I T JEE में जाना हो, तो वहाँ पर सरकार उनको शेयर स्कीम के अंदर हेल्प करेगी। याद रखिए शेयर स्कीम फुल फॉर्म आपको याद रखना है। मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ अभी at present who is the minister of social justice and empowerment, केंद्र सरकार में कौन है मिनिस्टर, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, नेक्स्ट आता है ग्रामोदय विकास योजना। अब ये विकास योजना ग्रामोदय गांव से रिलेटेड लग रही है, बता दूं ये स्कीम भी पुरानी है, 2020 में स्कीम लॉन्च हुई थी।
बट, अ, बताऊं क्यों इंपॉर्टेंट है, एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंदर आती है। इसका एम क्या है? इस स्कीम का एम है to provide common facilities, technological modernisation, training, social security, marketing support, ये सब देना है। किसको? आर्टिसंस और एंटरप्रेनर्स, जो कि विलेजेस में लोग जैसे क्या बनाते रहते हैं, अगरबत्ती बनाते हैं, खादी के प्रोडक्ट बनाते हैं, पोट्री बनाते हैं, हनी के लिए कुछ वर्क कर रहे हैं, तो उनको आपको ऐसे लोग जो विलेज में काम कर रहे हैं इन इंडस्ट्रीज में, उनको ये सारी चीज़ें जो हैं सरकार प्रोवाइड करेगी, ठीक है। तो अभी आपने देखा होगा अभी रिसेंटली हनी के लिए गवर्नमेंट इस पर वर्क करी स्कीम के अंदर ही, अभी न्यूज़ में आया 2023 में, ठीक है। और ये स्कीम जो है Khadi and village industry commission जो है वो इंप्लीमेंट कर रही है, ठीक है, थ्रू इस फील्ड ऑफिसर्स एंड इंस्टीट्यूशन के बाद जो फील्ड ऑफिसर्स और इंस्टीट्यूशन है उसके थ्रू वो स्कीम को इंप्लीमेंट कर रही है, जो कि बड़ी अच्छी स्कीम है, ठीक है। तो विलेज में आपको एम्प्लॉयमेंट के लिए याद रखिएगा, आप अगर छोटे मोटे बिजनेस चला रहे हैं तो सरकार आपकी यहाँ पर हेल्प करेगी, ओके। नेक्स्ट स्कीम क्या है? पीएम दक्ष योजना। पीएम से प्राइम मिनिस्टर, दक्ष से फुल फॉर्म क्या है? दक्ष का फुल फॉर्म है दक्षता और कुशलता संपन्न हितग्राही योजना, ये इसका फुल फॉर्म है। ये scheme ministry of social justice and empowerment की स्कीम है। इस स्कीम के अंदर याद रखिएगा सरकार क्या प्रोवाइड करने वाली है? स्किल प्रोवाइड करेगी, टारगेटेड यूथ होंगे उनको स्किल प्रोवाइड करेगी, शॉर्ट टर्म स्किल्स भी रहेंगी, लॉन्ग टर्म स्किल्स भी प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि उनको खुद की सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वो कर सके या तो सैलरी बेस्ड कोई एम्प्लॉयमेंट वो कर सके। तो उसके लिए पीएम दक्ष योजना तो एक तरीके स्किल डेवलपमेंट की ये स्कीम है जो 2020 में लॉन्च की गई थी, बट अभी ये रिसेंटली न्यूज़ में है। तो स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग कोर्सेज हैं यार ये पीएम दक्ष योजना, तो आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है पीएम स्वनिधि स्कीम, ये बड़ी फेमस है, बड़ी न्यूज में रही है scheme. Ministry of housing and urban affair की स्कीम थी। इस स्कीम के अंदर याद रखिएगा सरकार लोन प्रोवाइड कर रही थी स्ट्रीट वेंडर्स को, जो अर्बन एरियाज में ठेला लगाते हैं ना, उनको याद रखिएगा स्ट्रीट वेंडर्स जो होते हैं उनको लोन प्रोवाइड कर रही है, ठीक है। दस हजार रुपये से लोन प्रोवाइड करी, इनिशियल कैपिटल टेन थाउजेंड रुपीज से लेके फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक गवर्नमेंट यहाँ पर आपको मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड है ये लोन प्रोवाइड करेगी। ये स्कीम 2020 की है बट इंपॉर्टेंट है पीएम स्वनिधि स्कीम, याद रखिएगा बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है। नेक्स्ट है पीएम डिवाइन स्कीम, ये भी बहुत बार पूछी जाती है, नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका फुल फॉर्म देखो क्या है, prime minister development initiative for north eastern region. North eastern region की डेवलपमेंट के लिए पीएम डिवाइन स्कीम लॉन्च की गई है। किस मिनिस्ट्री के अंदर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ministry of development of north east region जो है, इस मिनिस्ट्री के अंदर ये स्कीम आती है जहां नॉर्थ ईस्ट रीजन को डेवलप करने की बात कर रहे हैं। हंड्रेड परसेंट याद रखिएगा सेंट्रल फंडिंग इसमें दी गई है। 2022 की स्कीम है बट अभी 2023 में न्यूज़ में चल रही है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ आप कि who is the minister of development of north eastern region, ठीक है, कौन है अभी एट प्रेजेंट मिनिस्टर, या मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, इंपॉर्टेंट स्कीम थी ये, ठीक है। नेक्स्ट है पीएम वानी स्कीम, फुल फॉर्म बताता हूं वानी का, प्राइम मिनिस्टर पीएम से तो हो गया, वानी है wifi access network interface scheme, ठीक है, तो नाम से आएगा पीएम वानी स्कीम, किससे रिलेटेड है, कंफ्यूज मत होना, बहुत सिंपल सी है। इस स्कीम के अंदर याद रखिए वाईफाई हॉटस्पॉट्स लगाए जाएंगे थ्रू आउट द कंट्री, जिससे आपका ऑफकोर्स क्या हो, डिजिटल कनेक्टिविटी बन सके। इंटरनेट आजकल बहुत जरूरी है, तो वाईफाई हॉटस्पॉट देश में लगाए जाएंगे पीएम वानी स्कीम के अंदर। मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन की स्कीम है, 2020 की स्कीम थी, बट अभी बहुत न्यूज़ में चल रही है पीएम वानी स्कीम। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करता हूं मैं PM Mitra scheme. PM Mitra scheme बता देता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है। ये स्कीम इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपने देखा होगा पीएम मित्रा पार्क्स बनाए जा रहे हैं। ये क्या है वो भी बताता हूं मैं आपको। पहले बता दूं, ये स्कीम जो है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल की स्कीम है, ठीक है। इस स्कीम के अंदर सरकार क्या कर रही है, आपको ऐसा एक डेवलप करना चाह रही है, ऐसा एक पार्क डेवलप करना चाह रही है जहां पर याद रखिएगा स्पिनिंग हो, वीविंग हो, मतलब कपड़े बनाने के लिए डाइंग हो, प्रिंटिंग हो, गारमेंट्स की सारी मैन्युफैक्चरिंग की चीज़ें हो, ठीक है, एक लोकेशन में आपको मिले, जिससे लॉजिस्टिक कॉस्ट जो होते हैं ना कि एक चीज़ यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर है, वो सब रिड्यूस हो सके। मतलब एक तरीके से टेक्सटाइल पार्क। तो पीएम मित्रा टेक्सटाइल पार्क्स डेवलप कर रही है। आप देखेंगे अभी न्यूज़ में भी है, बहुत से PM textile, PM Mitra textile parks बनाए जा रहे हैं। तो ये इस पीएम मित्रा स्कीम के अंदर ही बनाए जा रहे हैं। 2021-2022 के अंदर ये स्कीम लॉन्च हुई थी, जो कि एक इंपॉर्टेंट स्कीम है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो याद रखिएगा टेक्सटाइल के रिगार्डिंग ये स्कीम है। ओके, मिशन वत्सला, ये भी न्यूज़ में रही इस बार। Mission of ministry of women and child development की स्कीम है, पुरानी स्कीम है 2021 की। याद रखिएगा ये एक अम्ब्रेला स्कीम है, बहुत से स्कीम्स को कवर कर दिया गया है अब इस मिशन वत्सला के अंदर, जहां पर चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज, जो भी चीज़ें चाइल्ड प्रोटेक्शन से रिलेटेड है, वो सारी अब मिशन वत्सला के अंदर ऐड कर दिया गया है। तो ये भी आपको याद रखना, ये भी अभी न्यूज़ में चल रही है, ठीक है। नेक्स्ट है Gobardhan scheme. This is one of the important scheme. कहेंगे सर पुरानी स्कीम है, 2018 की स्कीम है, बट हर साल न्यूज़ में रहती है यार गोवर्धन स्कीम, ठीक है। बताऊंगा अभी मैं क्यों न्यूज़ में है गोवर्धन स्कीम। पहले बता दूं इसका एजेंडा क्या है। इसका एजेंडा है कि आप वेल्थ बना सकें, एनर्जी बना सकें, किस चीज़ से, by converting cattle dung, agriculture residue और अदर ऑर्गेनिक वेस्ट से आप ये सब बना सकें। कैसे बनाओगे? इससे आप बनाओगे बायोगैस, इससे आप बनाओगे कंप्रेस बायोगैस, इससे आप बनाओगे बायो फर्टिलाइजर्स, और गवर्नमेंट इसमें आपको हेल्प करेगी गोवर्धन स्कीम के अंदर। तो विलेजेस में सब चीज़ें होती हैं, इसके थ्रू आप ये चीज़ें डेवलप कर सकते हो। जो नोडल मिनिस्ट्री है इस स्कीम के लिए ministry of drinking water and sanitation है और मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है, ठीक है। अब अभी रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए आई क्योंकि यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन पोर्टल लॉन्च किया गया है गोवर्धन स्कीम के अंदर। इस पोर्टल के अंदर क्या होगा, लेट अस सपोज अगर मेरा प्लान है कि मैं बायोगैस या कंप्रेस बायोगैस या बायो फर्टिलाइजर्स के सीएनजी का प्लांट वगैरह ओपन करना चाह रहा हूं, ठीक है, तो उसके लिए मुझे रजिस्ट्रेशन नंबर अगर लेना है, एनरोल करना है, तो डायरेक्टली इस पोर्टल पर जाकर रजिस्ट्रेशन नंबर ले सकता हूं। तो ईजी हो गया मेरे लिए प्लांट ओपन करना, ठीक है। 2018 की स्कीम थी, बट अभी न्यूज़ में है, आपको याद रखना है ये स्कीम किससे रिलेटेड है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, पोषण भी पढ़ाई भी, नाम से पता चला है, पोषण मतलब आप यहाँ पर बात कर रहे हैं, दैट इज पोषण मतलब क्या, न्यूट्रिशन की बात कर रहे हैं, और पढ़ाई मतलब एजुकेशन की बात कर रहे हैं। तो इस स्कीम के अंदर याद रखिएगा अर्ली चाइल्डहुड केयर भी है, मतलब न्यूट्रिशन की बात करें और प्लस एजुकेशन की भी बात करें एट आंगनवाड़ी। मतलब ये स्कीम किसके लिए है, ये scheme focus on early childhood care and education at anganwadi across the country. Okay, 2023 में इसको लॉन्च किया गया। Ministry of Women and child development minister यहाँ पर दिख रही हैं। चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सी मिनिस्टर है, बड़ी फेमस मिनिस्टर है, ठीक है। वुमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट मिनिस्ट्री इनके अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट है PM Shri scheme, full form क्या है पीएम श्री, बहुत सुना होगा आपने, प्राइम प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया, ये स्कीम, ये फुल फॉर्म है पीएम श्री स्कीम का, ठीक है। इसके अंदर याद रखिएगा डेवलपमेंट किया जा रहा है, जो ऑलरेडी स्कूल्स हैं 14,500 स्कूल जो ऑलरेडी स्टैब्लिश्ड हैं उनको वापस डेवलप किया जा रहा है। Development of more than 14,500 schools की डेवलपमेंट होगी, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर उनको और बेटर किया जाएगा। ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की स्कीम है, 2022 में लॉन्च की गई थी, बट अभी ये न्यूज़ में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है P M F M E scheme, full form बताए तो बहुत आसान है, अगर आप लोग फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड अगर आपको आइडिया होगा तो फुल फॉर्म है PM formalisation of micro food processing enterprise scheme, ठीक है। ये है इस स्कीम का फुल फॉर्म, ठीक है। इस स्कीम के अंदर आपको याद रखना है क्या किया जा रहा है, यहां पर फाइनेंशियल, टेक्निकल और बिजनेस सपोर्ट देंगे। किस चीज़ के लिए? अगर आप माइक्रो फूड प्रोसेसिंग इंटरप्राइजेस, मतलब इस पर अगर आप बिजनेस पे एंटर कर रहे हैं माइक्रो फूड प्रोसेसिंग इंटरप्राइजेस, तो इस स्कीम के अंदर सरकार आपको फाइनेंशियली भी हेल्प कर रही, टेक्निकल भी हेल्प कर रही है और बिजनेस सपोर्ट के लिए भी गवर्नमेंट आपको हेल्प करेगी। अगर आप फूड प्रोसेसिंग के बिजनेस में एंटर करना चाहते हैं, जिसको फूड प्रोसेसिंग ही नहीं पता तो मैं बता दूं, प्रोसेसिंग मतलब होता है आलू से अंकल चिप्स बनाना। तो ये जो आलू से अंकल चिप्स बनाई ना, एक फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री ने बनाई है, ठीक है। एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको। तो अगर आप ऐसा करोगे तो आलू का, अगर आप एक आलू बेचोगे तो आपको कितने रुपए मिलेंगे? कुछ नहीं मिलेगा। बट यही अंकल चिप्स बेचोगे तो आपको ज़्यादा रुपए मिलेंगे कि नहीं? तो बिल्कुल इसी को कहते हैं फूड प्रोसेसिंग, ओके। ये ministry of food processing industry के अंदर ये स्कीम लॉन्च की गई है। कमेंट बॉक्स में मुझे मिनिस्टर का नाम बताओ, who is the food processing minister कौन है, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। 2020 की स्कीम है, बट अभी न्यूज़ में इसलिए मैंने कवर किया, ओके। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री वनधन विकास योजना, 2018 की स्कीम है। वनधन विकास योजना बताता हूं क्या है। इसमें ट्राइबल्स की जो इनकम है ना, ओके, उसको बढ़ाने की बात की जा रही है। जो ट्राइबल्स की इनकम है उसको इंप्रूव करने की बात की जा रही है। कैसे? उनके जो ट्राइबल के प्रोडक्ट होते हैं बड़े सस्ते सस्ते लोग ले जाते हैं और फिर उसको जाकर बाहर उसको महंगे दामों में बेचते हैं। तो यहाँ पर जो उनके ट्राइबल की इनकम उनको इंप्रूव ऐसे करेंगे, उनके जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी वैल्यू एडिशन की जाएगी, जिससे कि उनके प्रोडक्ट की वैल्यू उनको मिल सके, ओके। ये scheme ministry of tribal affairs implement कर रही है। इसमें अब आपको सर ट्राइबल्स को कैसे पता चलेगा भाई ये प्रोडक्ट की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, मेडिकल आपको बताओ बहुत से मेडिसिन में भी यूज़ होते हैं उनके प्रोडक्ट्स, ओके। तो यहाँ पर tribal cooperative marketing development federation of India limited है ना, उसका काम है कि ये चीज़ें करके देना, ठीक है। उन ट्राइबल्स को आप बताइए किस तरह उनके प्रोडक्ट्स का बेटर कॉस्ट है, किस तरह वो ज़्यादा अर्न कर सकते हैं, उनको क्या क्या चीज़ें करनी पड़ेगी, तो ये सब जो ट्राइफेड है वो हेल्प करेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नमस्ते स्कीम इंपॉर्टेंट है, national action plan for mechanised sanitation ecosystem scheme, ये फुल फॉर्म है स्कीम का। Ministry of housing and urban affair के साथ साथ ministry of social justice and empowerment ने ये स्कीम लॉन्च की है। ये स्कीम के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं, आजकल हम देखते हैं ये जो सीवर्स बने हुए लोग ऐसे जो सफाई करते हैं सीधे चले जाते हैं बिना सेफ्टी मेजर्स, और उसकी वजह से उनकी डेथ भी हो जाती है। तो यहाँ पर एजेंडा है, एम ये है कि अनसेफ सीवर और सेप्टिक टैंक क्लीनिंग प्रैक्टिसेस जो हैं उनको जो है इरेडिकेट करना है। तो इरेडिकेट क्या करना है, जो भी सीवर और सेप्टिक टैंक होते हैं, क्लीनिंग प्रैक्टिसेस होती हैं, याद रखिएगा वहाँ अनसेफ है बहुत, तो उसको इरेडिकेट करना। आपको यहाँ पर इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करिए, बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि बहुत से लोग की यहाँ पर देखा गया है डेथ हो जाती है क्योंकि वो कोई इक्विपमेंट्स लेके एंटर नहीं करते हैं, ठीक है। मॉन्यूमेंट मित्रा स्कीम, ये स्कीम क्या है, ये स्कीम पहले मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की थी, बट अब ये शिफ्ट कर दी गई है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर। तो 2017 की स्कीम है, बट अभी रिसेंटली इसको शिफ्ट किया गया मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर। ये स्कीम के अंदर जो भी मॉन्यूमेंट्स हैं हमारे, जैसे ताजमहल, रेड फोर्ट, ठीक है, जो भी हेरिटेज हैं, टूरिस्ट साइट्स हैं, वो सब हम इनवाइट करेंगे कॉर्पोरेट्स को कि आप इस पर आइए, क्या करिए आप आकर, या पब्लिक सेक्टर कंपनीज को इनवाइट करेंगे, प्राइवेट कॉर्पोरेट्स को इनवाइट करेंगे कि आप अडॉप्ट करें इनको। अडॉप्ट करना मतलब आप इनको अडॉप्ट करें, जैसे नहीं हम बच्चे को अडॉप्ट करते हैं, इनको अडॉप्ट करें तो इन पे आप फंड्स देंगे, इनकी और डेवलपमेंट होगी और टूरिज्म बढ़ेगा देश का। तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर ये स्कीम है। तो कुछ लोग बोलते हैं कि इससे प्राइवेट एंटिटी को हम बेच दे रहे हैं अपने ताजमहल और रेड फोर्ट, ये इसका मतलब अडॉप्ट करना मतलब उसको डेवलप करें, ना कि उनको हम सेल आउट कर रहे हैं, ठीक है। तो कंफ्यूजन तो लोग मार्केट में क्रिएट करते हैं, don't get confuse, okay. Next है ग्रामीण उद्यमी स्कीम। ग्रामीण उद्यमी स्कीम नाम से पता चला ग्रामीण से रिलेटेड है, बिल्कुल। ये स्कीम जो है it was launch to expand skill training. Skill training दी जाएगी किसको, ट्राइबल कम्युनिटीज को, ठीक है। ऑफकोर्स ट्राइबल कम्युनिटीज को आप स्किल दीजिए, इससे वो उनकी ग्रोथ हो सके, डेवलपमेंट हो सके। तो मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्राइज, याद रखिएगा, उसकी ये स्कीम है ग्रामीण उद्यमी स्कीम। ये स्कीम पर फंड्स जो दे रहा है वो दे रहा है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन जो है वो फंड्स दे रहा है, जो ट्राइबल स्टूडेंट्स को ट्रेन किया जाएगा। और 6 स्टेट्स को चूज किया गया है जहां पर ट्राइबल स्टूडेंट्स को ट्रेन किया जा रहा है, वो है महाराष्ट्र, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड और गुजरात। यहाँ के बच्चों को ट्रेन किया जाएगा कि ऑफकोर्स ट्रेनिंग मतलब स्किल डेवलपमेंट की, ये ट्राइबल स्टूडेंट्स को स्किल डेवलपमेंट की स्कीम है, okay. PM Kusum scheme, full form बताता हूँ, प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्तम महाअभियान, ठीक है। ये स्कीम है पीएम कुसुम का फुल फॉर्म है। पुरानी स्कीम है, 2019 में लॉन्च किया गया था, ministry of new and renewable energy के अंदर स्कीम है। ये स्कीम के अंदर होगा क्या, गांव में आप देखिए जो पंप्स लगाए जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो पंप्स लगेंगे, इस पंप लाने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होती है कि नहीं, तो वो लगेंगे सोलर पंप्स। क्या लगेंगे, सोलर पंप्स। और यहाँ पर देखिए सोलर पंप के लिए आप यहाँ पर एक खुद का एक ग्रिड बना लेंगे, जिसे कहते हैं, ऐसे ग्रिड्स को हम कहते हैं क्या, दैट इज ऑफ ग्रिड. याद रखिए। तो ऐसे ग्रिड्स रहेंगे, इन ग्रिड्स के थ्रू सोलर एनर्जी के थ्रू याद रखिए इन पंप्स को वर्क किया जाएगा, तो एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी है, है ना, और इलेक्ट्रिसिटी भी बचेगी यहाँ पर, और सोलर एनर्जी भी प्रमोट की जाएगी। तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, ऑफ ग्रिड सोलर पंप्स लगाए जाएंगे रूरल एरियाज में, ठीक है। तो हर एरियाज में से सोलर ग्रिड के आप देख रहे हैं पंप्स लगाए जाएंगे for solar pumps, okay, that is PM Kusum scheme, okay. Next है, ये स्कीम 2013 में लॉन्च, 2023 में लॉन्च किया गया, मेरा बिल मेरा अधिकार योजना। <clears throat> नाम से पता चला बिल से रिलेटेड है, इंग्लिश में कहेंगे इनवॉइस इंसेंटिव स्कीम।
कहने का मतलब जब भी आप कोई प्रोडक्ट खरीदें, याद है कस्टमर कोई भी प्रोडक्ट खरीदे, ठीक है, तो वो बिल के लिए रिक्वेस्ट करे, ठीक है, और आप रिक्वेस्ट करेंगे, जब भी आप परचेस करें बिल के लिए रिक्वेस्ट करें, उस बिल को आपको क्या करना है, उसको गवर्नमेंट का पोर्टल है, ठीक है, उस पोर्टल पर जाकर आप अपडेट कर दें, ओके, और यहाँ पर आप अपडेट करेंगे तो सरकार, आप अगर लकी रहे तो सरकार आपको कैश इंसेंटिव भी देगी। तो let us suppose आप लकी रहते हैं तो याद रखिएगा you will get some gift hampers by government, government के थ्रू आपको कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे, पैसे मिलेंगे, आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने प्रोवाइड किया ऑफकोर्स, जिससे आप बिल मांगे, ठीक है, तो इस तरह लोग बिल मांगेंगे, तो मेरा मानना है आप लोग भी बिल मांगे और अपलोड करें, हो सकता है आप लकी ड्रॉ में विनर निकले। ओके, नेक्स्ट है PM e bus service scheme, नाम से पता चला ई बस सर्विस। इस स्कीम के अंदर याद रखिएगा 10,000 इलेक्ट्रिक बसेस जो हैं वो पीपीपी मॉडल के थ्रू अर्बन ट्रांसपोर्टेशन को अर्बन ट्रांसपोर्टेशन भी डेवलप होगा, प्लस एनवायरनमेंट फ्रेंडली ट्रांसपोर्टेशन भी डेवलप होगा। सरकार का ये इनिशिएटिव है PM e bus service scheme, जो कि ministry of housing और अर्बन अफेयर्स के अंदर लॉन्च किया गया है। Okay, this is one of the important scheme, PM Vishwakarma scheme. ये बहुत न्यूज़ में रही पीएम विश्वकर्मा स्कीम। मैंने लास्ट लेक्चर में ही बताया था, कुछ यहाँ पर एक चेंज बताना है मुझे, जो लास्ट लेक्चर में गलत हो गया था, मैं यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ। देखिए पीएम विश्वकर्मा स्कीम पहली बात है क्या, इस स्कीम के अंदर जो individual skilled in traditional craftsman, जो ट्रेडिशनल क्राफ्ट्समैन होते हैं ना, ठीक है, उनकी हेल्प करने की बात कर रहे हैं, जो आर्टिसंस होते हैं उनकी हेल्प करने की बात की जा रही है, और जनरली जो ओबीसी कम्युनिटी से बिलोंग कर रहे हैं उनकी सरकार हेल्प करेगी। आप कहेंगे कैसे हेल्प करेंगी, ट्रेडिशनल क्राफ्टमैन है बेचारों के पास उनका धंधा चल नहीं रहा है, सरकार यहाँ पर आपको लोन प्रोवाइड करेगी, ठीक है। यहाँ पर आपको 3 लाख रुपए तक का लोन मिलेगा एट 5% इंटरेस्ट। सरकार यहाँ पर देखिए आपको, और कोलेट्रल फ्री, मतलब आपको बदले में कुछ भी रखने की जरूरत नहीं है, सरकार आपको लोन प्रोवाइड करेगी, ठीक है। दूसरी चीज, आपको यहाँ पर हर दिन स्किल ट्रेनिंग मिलेगी, ट्रेनिंग मिलेगी, और ट्रेनिंग के साथ साथ आपको 500 रुपीज पर डे स्टाइपेंड भी मिलेगा, मतलब आप वहां पर जाके सीखोगे, प्लस उसका आपको सरकार 500 रुपीज अ डे पेमेंट भी करेगी, प्लस आपको 15,000 का पैसा, 15,000 रुपीज प्रोवाइड करेगी, जिससे आप मॉडर्न टूल्स परचेज कर सको। लास्ट टाइम मैंने 1500 बोल दिया था, 15,000 रुपीज सरकार प्रोवाइड करेगी for purchase of modern tools. Okay, और याद रखिएगा ये स्कीम जो है एमएसएमई, स्किल डेवलपमेंट और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने मिलकर पीएम विश्वकर्मा स्कीम लॉन्च की है। One of the important initiative, आपको याद रखना है पीएम विश्वकर्मा स्कीम। ओके, नेक्स्ट है अमृत भारत, ये सब 2023 में लॉन्च हुई, याद रखिएगा विश्वकर्मा भी 2023 में लॉन्च हुई है। अमृत भारत स्टेशन स्कीम, ये स्कीम मैं आपको बता दूं मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने 2023 में लॉन्च किया गया है, जहां पर जो रेलवे स्टेशन है अराउंड 1309 रेलवे स्टेशन चूज किए गए नेशन वाइड में, जिनको वापस रीडेवलप किया जा रहा है, ठीक है। तो अमृत भारत स्कीम के अंदर रेलवे स्टेशन को रीडेवलप किया जा रहा है। नेक्स्ट है अमृत धरोहर स्कीम, ठीक है। जब वेटलैंड्स आपने सुने होंगे, इंडिया में टोटल रामसर साइट्स आपने सुनी होगी 75 है, तो याद रखिए वेटलैंड्स, ठीक है, अभी रिसेंटली वेटलैंड सिटी भी बनी है उदयपुर, ओके। तो याद रखिएगा 75 वेटलैंड्स है, बहुत सारे वेटलैंड्स है इंडिया में, ओके। तो इसके अंदर याद रखिए वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट करने की स्कीम है, ठीक है। अमृत धरोहर स्कीम मतलब Wetlands that play significant role हमें पता है, उनको हमें प्रोटेक्ट करना है, उनको वो हमें बायोडाइवर्सिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी के लिए स्कीम लॉन्च की गई है। मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने स्कीम को लॉन्च किया है, ठीक है। नेक्स्ट है मिस्ट्री स्कीम, अगेन 2023 में लॉन्च की गई। आपने सुना होगा मैंग्रोव्स जो शोर लाइन में लगाए जाते हैं, ठीक है, उसके लिए ये स्कीम है मिस्ट्री स्कीम। फुल फॉर्म है mangrove initiative for shore line habitat and tangible income, ठीक है। इस स्कीम के अंदर आपको याद रखना है एफॉरेस्टेशन किया जाएगा कोस्टल एरियाज में मैंग्रोव फॉरेस्ट का, ठीक है, मतलब मैंग्रोव्स को लगाने की बात हो रही है यहाँ पर। ऑफकोर्स मैंग्रोव्स आपको पता होगा बहुत सारी चीज़ों में आपकी हेल्प करते हैं, इकोसिस्टम में हेल्प करते हैं, टाइड्स आती हैं, सुनामी आ सकती है, इन सब में मैंग्रोव्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। तो मैंग्रोव्स की प्लांटेशन को बढ़ाना है, उसके लिए मिस्ट्री स्कीम जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने स्टार्ट किया है। इसमें एटी परसेंट फंडिंग जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है और ट्वेंटी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट्स देंगे। ऑफकोर्स कोस्टल स्टेट्स जो हैं वहीं पर ये स्कीम जो है वो लागू होगी, जैसे गुजरात हो गया है ना, आंध्र प्रदेश हो गया, ऐसे स्टेट्स में ही लागू हो गया। मध्य प्रदेश में मैंग्रोव ये स्कीम नहीं लागू हो जाएगी, ठीक है, कोस्टल एरिया ही नहीं है हमारे मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है उड़ान 5.1। उड़ान स्कीम दिखा था हमने, उड़े देश का आम नागरिक। ये 5.1 क्या है? देखिए इस स्कीम के अंदर रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है। जैसे बहुत से ऐसे एरियाज हैं जहाँ पर एयरपोर्ट्स नहीं बन सकते हैं, तो अब गांव का एरिया है, अब उसको कैसे कनेक्ट करें, तो इस स्कीम के अंदर याद रखिएगा एयर कनेक्टिविटी को एनहांस करने के लिए सरकार कह रही है ऐसे रिमोट एरियाज में हम कनेक्ट करेंगे थ्रू हेलीकॉप्टर्स, ठीक है। तो हेलीकॉप्टर्स के थ्रू ऐसे एरिया से हम कनेक्ट कर पाएंगे। तो उड़ान 5.2 में हम हेलीकॉप्टर्स के थ्रू कनेक्ट कर रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन जो है वो याद रखिएगा वो उस स्कीम को इंप्लीमेंट कर रही है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन कौन है, बड़े फेमस हैं, मध्य प्रदेश के हैं वो, आप मुझे नाम बताइए उनका। ओके, नेक्स्ट है विवाद से विश्वास स्कीम 1, ठीक है। इस स्कीम के अंदर जो भी एमएसएमई सेक्टर था उसको जो दिक्कतें आई थी कोविड नाइन्टीन के टाइम पर, उनको कुछ रिलीफ देना था, तो इस विवाद से विश्वास के अंदर रिलीफ प्रोवाइड की जा रही है एमएसएमई सेक्टर को जो कोविड नाइन्टीन से इंपैक्ट हुए थे। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की स्कीम है, 2023 में इस स्कीम को लॉन्च किया गया। ऐसी एक और स्कीम है 2.0, विवाद से विश्वास 2.0, ओके। ये स्कीम भी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से 2023 में लॉन्च की है। ये है कॉन्ट्रैक्चुअल डिस्प्यूट्स के लिए, जो मिनिस्ट्री इसकी गवर्नमेंट एजेंसीज होती है ना, उनके बीच में बहुत सारे डिस्प्यूट्स चल रहे हैं, ठीक है। उन डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करने के लिए जहां गवर्नमेंट एजेंसीज इन्वॉल्व हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए ये विवाद से विश्वास 2.0 लॉन्च किया गया है, ओके। नेक्स्ट है संगठन से समृद्धि स्कीम, ठीक है। ये स्कीम क्या है, यहाँ पर वुमेन्स को याद रखिएगा जो रूरल हाउस होल्ड में यहाँ पर एजेंडा जो जो वुमेन्स है उनको सेल्फ हेल्प ग्रुप में ज्वाइन कराना है। जो भी एलिजिबल रूरल वुमेन्स हैं उनको सेल्फ हेल्प ग्रुप में ज्वाइन कराना है। टारगेट भी सरकार ने रखा है 9 टू 10 करोड़ वुमेन्स को सेल्फ हेल्प ग्रुप में ज्वाइन कराना है। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की ये स्कीम है, ओके, 2023 में ही लॉन्च किया गया है।
MSME competition lean scheme, competitive lean scheme, ये भी 2023 में लॉन्च की गई, बहुत न्यूज़ में चली। ये लीन स्कीम क्या है एमएसएमई के लिए मैं आपको बता देता हूँ। लीन स्कीम, पहले मैं आपको लीन स्कीम बताने से पहले लीन मैन्युफैक्चरिंग बताता हूँ, ठीक है। ऐसी टेक्निक्स जहां पर आप प्रोडक्ट जब बनाएं तो उसकी प्रोडक्टिविटी आपकी अच्छी हो, क्वालिटी आपकी अच्छी हो और आपका वेस्टेजेस कम हो उस प्रोडक्ट को बनाने को। अगर आप इन प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हो तो हम कहते हैं आपने लीन मैन्युफैक्चरिंग प्रिंसिपल्स को फॉलो किया है, ठीक है। मतलब आपका डिफेक्ट जो होता है प्रोडक्ट का वो कम होता है। तो यहां पर सरकार ने बोला है कि हम MSME competitive lean scheme launch करेंगे, मतलब हम एमएसई प्रोडक्ट्स, जो भी हम छोटे प्रोडक्ट्स एमएसएमई में प्रोडक्ट्स बनाते हैं उनको हम लीन मैन्युफैक्चरिंग प्रिंसिपल्स फॉलो किए जाएंगे। कहने का मतलब जो भी प्रोडक्ट बनेंगे उनकी प्रोडक्टिविटी हाई होनी चाहिए, उनकी क्वालिटी हाई होनी चाहिए, ठीक है। और ऐसे प्रोडक्ट हो जिनके डिफेक्ट जो हो वो कम लग कम हो, ठीक है, डिफेक्टेड प्रोडक्ट्स ना बने, ठीक है। अगर ऐसे होंगे तो आप ग्लोबल मार्केट में कॉम्पिटिट कर सकते हैं, ठीक है, जिससे इंडिया का एक्सपोर्ट हब जो है, एक्सपोर्ट, क्योंकि एमएसएमई सेक्टर एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है, अगर उसमें हम इस प्रिंसिपल्स को फॉलो करेंगे तो ऑफकोर्स हमारा बाहर का एक्सपोर्ट जो होगा वो डेवलप होगा, प्रॉफिटेबल मार्केट बनेगा, कॉम्पिटिटिव मार्केट को हम टैकल कर सकेंगे, ठीक है। एमएसएमई सेक्टर की ये स्कीम है, आपको याद रखना है। और ये स्कीम 2023 में लॉन्च की गई, लीन प्रिंसिपल्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में आपसे, एग्जाम में, इंटरव्यूज में आपसे पूछ भी सकते हैं। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ये भी 2023 में लॉन्च की गई। एक्चुअली है क्या, आपने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट पढ़ा होगा, जहां आपने पढ़ा होगा 3 रुपए K G rice, 2 rupees K G wheat, 1 rupee K G coarse grain, ठीक है, ये आपको मिलेगा, ठीक है। 5 केजी पर पर्सन हर व्यक्ति को मिलेगा, याद रखिए 5 केजी पर पर्सन पर इंडिविजुअल्स मिलेगा, ठीक है। और अगर आप अंत्योदय अन्न योजना के अंदर तो आपको 35 केजी याद रखिए पर फैमिली मिलेगा, ठीक है। तो ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है जो मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं बहुत बार, ठीक है। अब सरकार ने इस स्कीम के अंदर क्या बोला कि आपको 35 केजी और मतलब पैंतीस, अगर अंत्योदय अन्न योजना के अंदर आते हो तो 35 केजी मिलता है पर फैमिली, और अगर आप इसके अंदर नहीं आते हो तो आपको 5 केजी पर पर्सन ये मिलता है, ये सारे प्रोडक्ट आप ले सकते हो, ठीक है, है ना। 5 KG per person per month, ठीक है, आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी इस रेट में। सरकार ने क्या बोला कि भाई ये जो रेट है ना, सब्सिडाइज रेट है, ये भी देने की जरूरत नहीं है, 3 रुपये 2 रुपये 1 रुपये देने की जरूरत नहीं है, मतलब टोटली फ्री ले जाओ, मतलब 5 KG per person per month मिलेगा बट फ्री में, कोई भी सब्सिडाइज रेट देने की जरूरत नहीं है। 35 केजी मिलेगा अंत्योदय अन्न योजना के अंदर बट कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं है, मतलब फ्री कर दिया सरकार ने अन्न को, ठीक है। कोविड के टाइम पर लॉन्च किया था बट अभी भी ये कंटिन्यू चल रही है, है ना। और याद रखिएगा ये सरकार ने एक साल के लिए और स्कीम को बढ़ा दिया है। Ministry of consumer affair, food और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन की स्कीम है जिसमें आपको फ्री राशन एक तरीके से मिल रहा है, सब्सिडाइज रेट जो था वो भी देने की जरूरत नहीं है अब, ठीक है।
लास्ट स्कीम है B I N D, BIND scheme, full form बताता हूँ, broadcasting infrastructure and network development scheme, ठीक है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग के अंदर ये स्कीम आती है। इस स्कीम के अंदर सरकार फाइनेंशियल सपोर्ट कर रही है प्रसार भारती को, ठीक है। प्रसार भारती को प्रमोट किया जा रहा है। एजेंडा क्या है कि प्रसार भारती अपने आपको अपग्रेड करे, एक्सपैंड करे, अपनी ब्रॉडकास्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करे, ओके, जो उनका सिविल वर्क रिलेटेड है ऑर्गेनाइजेशन में उन सबको डेवलप करे। तो कुल मिला के प्रसार भारती को डेवलप करने के लिए ये B I N D scheme, that is broadcasting infrastructure and network development scheme launch की गई है। ओके, तो ये थी सारी स्कीम्स। आपने देखा होगा क्विक रिवीजन में, ये भी 2023 में लॉन्च हुई है B I N D scheme. तो आपने देखा होगा सारी स्कीम्स बता दी यार, जितनी भी एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है ना, और जो अभी चल रही थी 2023 में, 2023 की सारी स्कीम्स बता दी मैंने, और जो 2023 में न्यूज़ में भी आई ना वो भी मैंने बता दी है। एक स्कीम बाहर नहीं गई है, याद रखिएगा। एक लेक्चर देखो, सारी चीज़ें मैं बताता हूँ without wasting your single minute also. Okay, तो यहाँ पर ये लेक्चर जो है वो कंप्लीट होता है। अगर आपको इनिशिएटिव पसंद आया हो, आपने देखा हो, सारी स्कीम्स एक लेक्चर में प्रोवाइड कर दी, Updated के साथ ओल्ड स्कीम्स को भी देखते हुए यहाँ पर हर चीज़ कवर कर दी है। तो आप अगर हमें कुछ डोनेट करना चाह रहे हैं तो हमारा एक क्यू आर कोड है, फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करना, क्योंकि ये इनिशिएटिव हम आपको बहुत सारे पेड कोर्सेज आपने ज्वाइन किया होगा जहां पर आपको ये एक एक स्कीम के लिए एक एक लेक्चर बनाते हैं, बट हम यहाँ पर आपको सारी स्कीम से एक इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव से जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। इसका पीडीएफ भी आपको मिलेगा मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे, तो आपको कुछ डोनेट करना हो तो यू कैन डोनेट, नहीं भी करोगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। ओके, अब मैं बात करता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ के लिए। यहाँ तक आ गए हो, सारी स्कीम्स पढ़ ली, तो एक चीज़ और सुनते जाओ मेरी। अभी दिवाली ख़त्म हो चुकी है, बट मैं अभी बता दूं, मैं अपने सारे कोर्सेज में सब चीज़ों में 20% फ्लैट ऑफ है, प्लस 70% और ऑफ है, मतलब 90% ऑफ चल रहा है। Application में जाओ, ये सारे ऑफर्स आपको मिल जाएंगे। आप जाकर अभी कोर्सेज जो हैं हमारे, कहेंगे सर कौन से कोर्सेज बाय करें, अरे पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, ये सब चीज़ें बाय करनी है कि नहीं? आप कहोगे सर Current Affairs एक जगह सारी मिल जाए Updated, हमें टेलीग्राम में बड़ी दिक्कत होती है, यूट्यूब पे कहाँ सर्च करते रहें, तो वो भी आप चल जाओ Application में, वहाँ पर भी 20% ऑफ में सारे लेक्चर्स विद पीडीएफ आपको वहीं अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। तो एक बार Application विजिट करो, 20% ऑफ में कोई भी कोर्सेज जो है बाय कर सकते हो। दिवाली 20 जो है वो कूपन कोड है, ठीक है। अगर आपको कोई क्लासेस की जरूरत नहीं, टाइम नहीं बचा है, अब तो एग्जाम है, वेस्ट बंगाल के एग्जाम है, आप देखो हरियाणा के एग्जाम है, बहुत सारे स्टेट के एग्जाम्स हैं, ठीक है। अब कम टाइम पे कैसे पढ़ें, तो कोई नोट्स हैं क्या, Handwritten Notes बाय कर सकते हो, याद रखिएगा। ये सारी टोटल 14 बुकलेट्स आती हैं हर सब्जेक्ट की, Current Affairs की भी है, याद रखिएगा, ठीक है, एनवायरनमेंट की है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, मैं बता रहा हूँ सारी बुकलेट्स जो हैं, आप ये सारी 14 बुकलेट्स जो हैं इनको बाय कर सकते हो। घर में, आपके घर में कुरियर करवाऊंगा मैं, ठीक है। कैसे होगी, मेरा नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर दिया हो, तुरंत व्हाट्सएप करो, आपको मैं डिटेल्स बताऊंगा।
प्लस आप अगर सैंपल देखना चाहते हो तो मुझे व्हाट्सएप करो, मैं आपको सैंपल भी दिखा दूंगा। इसके सैंपल भी आपको मिल जाएंगे नोट्स के, सैंपल चेक कर लो, फिर आप ऑर्डर कर सकते हो। कहोगे सर हम व्हाट्सएप नहीं कर रहे और कहीं से ऑर्डर कर सकते हैं, बिल्कुल ऑर्डर कर सकते हो। Application का नाम है Dewashish classes, link description box में है, ऐप को डाउनलोड करो, वहाँ से भी आप मेरे सारे नोट्स को ऑर्डर कर सकते हो। इवन अगर आप चाहते हो कि सर क्लासेस भी चाहिए हमको, तो आप Application से डायरेक्टली भी बाय कर सकते हो। इसलिए Application डाउनलोड करो, ऑफर चल रहा है, मैं बता दूं ऑफर का लास्ट डे आने वाला है, तुरंत बाय करो, हर चीज़ें वहां पर मिलेंगी। यूपीएससी से लेके स्टेट सर्विसेज के एग्जाम्स हैं, एक टाइम पे कम टाइम पे जल्दी क्वालिफाई करना है, सारी चीज़ें Updated रहेंगी। अब आप देखते हो मैं कितना Lecture को अपडेट करता हूँ, तो ऐसे ही Updated चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। कोई भी स्टेट की तैयारी करो ना, आप एक बार Application को विजिट करो, आपको पता चलेगा कितना यूजफुल है। यूपीएससी की प्री की क्लासेस, मेंस की क्लासेस, इंटरव्यू, सब कुछ वहाँ अवेलेबल है। याद रखिए मेंस की बड़ा डिफिकल्ट होता है, लोग कहते हैं सर कहाँ से पढ़ें, मेंस की भी सारी क्लासेस आपको मेरे Application में अवेलेबल मिल जाएंगी। आई होप आपको Lecture समझ में आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा, और आया होगा तो आपने वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा, नहीं किया है तो कर दो यार, इतना वेट किया है तो अब लाइक तो बनता है एटलीस्ट। और इस वीडियो को अगर आप मेरी हेल्प करना चाहते हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, आप अलग-अलग ग्रुप्स में रहते हो वहाँ पर शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहो। जो भी याद रखिए आप लोग ये करते रहोगे तो मैं ऐसे ही लेक्चर्स बनाता रहूँगा। एक सिंगल Lecture में बहुत सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड होती रहेंगी। ओके, कोई डाउट क्वेरी वो भी बताइए, आप कोई टॉपिक पे Lecture बनवाना चाहते हैं, आप लोग के एग्जाम्स है, जम्मू एंड कश्मीर में भी बहुत स्टूडेंट्स के एग्जाम्स हैं, तो आपको करना क्या है, वीडियो में कमेंट करना है और उस कमेंट पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करवाना है। अगर ऐसा होता है तो याद रखिएगा हम आपको वो टॉपिक पे वीडियो जल्दी ही बना के प्रोवाइड कर देंगे। कोई डाउट क्वेरी वो भी बताइए, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करते जाइए। Thank you everyone. और पीडीएफ कहाँ मिलेगा? पीडीएफ मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप पे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। ओके, थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।